News 18 के Facebook में आपका खेर मगदम है सरोश कफील जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं इस वक्त इफ्तिकार साहब है जो इस वक्त लाइव पेंटिंग कर रहे हैं इस वक्त कश्मीर में जो है पेंटिंग कहां पे स्चाइन करती है क्या हाल है अभी पेंटिंग का हमने कई सारे आट फॉर्म्स देखे हैं उसमें से जो इस पेंटिंग है वो एसेंशली कश्मीर में काफी सालों से रही है काफी सदियों से रही है मजीद बात करेंगे हम इफ्तिकार साहब से इफ्तिकार साहब हम से जुड़ने के लिए शुक्रिया आपका कफिल साब बहुत शुक्रिया आपका निव्जेटीन का भी बहुत बहुत शुक्रिया इफ्तकार साब यह बताएए कि हाल ही में हमने देखा था कि पिछले एक डेड़ साल पहली की बात है जो एलजी एड्मिस्ट्रेशन थी उन्होंने यहां पर ओल सेक्टरेट जो है वहां पर इन्होंने एक आर्ट गैलरी का प्रामिस किया था आर्टिस को कहा था कि जितने भी आर्ट लवर्ज हैं देकिन कम देर देकिन डिस्प्ले देर आर्ट और हमारी लाइव पेंटिंग्स वहां पर रहेंगी लेकिन अभी तक उस पर कोई खास काम चल नहीं रहा यह बहुत बहुत ही बड़ी और अच्छी ख़बर थी फॉर दे आर्ट वर्ल्ड आफ कश्मीर कश्मीर में जो यह इनिशेटी उन्होंने लिया गॉर्मेंट ने एक अच्छा काम किया क्योंकि यहां पर बोड़ी देरीना ख्वाहिश थी हमारी आर्टिस्टों की और सब लोगों की कि यहां पर एक आर्ट गैलरी हो तो वो कभी नहीं थिया तो अब वो आ चुकी है और उन्होंने जो पुराना शेरगड़ी कंपलेक्स उसको जो आता है इस आर्काइवस डिपार्टमेंट केता है तो कल्चरल अकेडिमी इन्होंने यह एक उसको डेडिकेट किया और की बड़ा कदम था लेकिन उसमें यह हमारा फीड़ बैक और यह यह है उसको इंपरू करने के लिए क्योंकि जो आर्ट गैलरी उन्होंने बनाई है उसको वो उन खुतूत पर नहीं है जो कि वो तो एक बिल्डिंग है उसमें आर्टफेक्स बड़ी कीमती कीमती उस पर वो नहीं उस पर वो काम करने की जुरूरत है और जो शेरगड़ी उदर उन्होंने बनाया है एक जहां पर एक्जिबिशन एक्जिबिट कर सकते हैं अपनी आर्ट वर्क्स वो वो भी हौल है जगा है लेकिन लाइटिंग जिस जैसे आर्ट गैलरी में होता है वो वह है तो कुछ है स्कूर्टी का मसला क्या है तो वहां पर हमारा हमारी घुजारिश और खौहिश यह है कि जो यह कंप्लेक्स है मुझे लगता है क्योंकि यह तो एक निवस में भी आया था कि उस पर गौवर्नमेंट ने एक डीपी आर भी बनाया है और उन्होंने कुछ सेंक् की वज़े से लिंगरान हो रहा है मुझे नहीं लगता किस वजवात की वज़े से अर्बाब एक्तियार जो है उस पर ज्यादा रोशनी डाल सकते हैं लेकिन अगर यह काम हो वो उन खुतूत पर बने इंटरनाशनल जैसे बंबे में है दिली में है और बाहर मैं तो यह बड बड़ा असासा है इंवन्ट्रि है अच्छी बेशकिमती पेंटिंस की तो बाकि अच्छे काम है जैसा मैंने कहा हमें तंकीद बराई तंकीद करनेश gir तामीर करनी चैब तंकीद बराई तंकीद नहीं करनी चाहिए तो काम अचा हुआ initiative बहुत ही आचा हुआ हम उसे बहुत खुश है लेकिन इसको आगे बढ़ाने के लिए जो मैंने अभी points बताए उस पर गौर करने की जुरूरत है इसकार साब क्या वज़ा हो जाती है जैसे यहां पर पेंटिंग का कल्चर है हम बाहर देखें हम दिली बाउंबे की बाउंबे में काला गोड़ा लगता है वहां पर बहुत सारे अलग अलग जो हैं यहां पर क्या रीजन है कि यह जो exhibitions हैं especially painters के लिए जो exhibitions है यह नहीं हो रहे हैं बस यह तो कुछ इसमें बदकिस्मिती है कोई ऐसी वज़ा नहीं है कि यहां नहीं होना चाहिए historically अगर हम देखें तो कश्मीर में पहला art camp मुनकद हुआ है हिस्ट्री में हिस्ट्री में और बड़े-बड़े initiatives हुए है historically लेकिन यह नहीं हो पाया उतना फरोग नहीं हो पाया कश्मीर में आर्ट और paintings के बारे में तो इसमें हर एक चीज़ में एक तो public का भी इसमें रोल है लेकिन government का बड़ा हाथ होता है government के एक stroke से यह सारा scenario change हो जाएगा तो जैसे यहां cultural academy है उनको चाहिए कि at least quarterly वो art camps मनकद करें और artists को बलाएं जो यहां के जेरे तालिम है यह जो बाकी artists हैं चाहे वो self-taught हो या कोई हो वो वहां पर अपनी एक camp बनाए तो वो फिर inventory add हो जाती है national international artists को लाएं वो काम करेंगे और हमारी जो gallery है वो enrich हो जाएग और बाकी बच्चे जो है schools के उनको अब देखिए सिरी नगर में access हो सकते हैं जो गाओं के बच्चे हैं मैंने खुद मैं अपने खर्चे पर गया हूँ last year मैं गया काजी गोंडे एक पुरा बड़े गरीब स्कूल में वहां मैंने खुद art camp किया और खुद ही अपने उनको मालब एक workshop किया इस तरह एक दो तीन मैंने काविशें की हैं तो जब बचे आएंगे और बड़े artists को साथ मिलकर वो देखेंगे काम करेंगे quarterly हो six monthly हो yearly इसे पांच-छे interventions और events हो तो उससे काफी enrich होता है माहूल अभी माहूल फिर माहूल एक बनेगा जो एनेफ्टी जाई हैं डिजिटल पेट्निंग्स आई हैं उनके बारे में आपका क्या कहना है बस यह मैं आसल में यह एक नया concept है मुझे था अपना मेरा टीनेज सान ने उसी से ज्यादा सुना तो एनेफ्टी जैसे उसको कह खरीते हैं और वह प्रापर्टी बन जाता है और फिर उसको लोग खरीते हैं जैसे वह क्रिप्टो करन्सी है बिट कोईन है उस तरह वह उसको खरीते हैं बेजते हैं जैसे हमने देखे हैं ना लोगो नाइकी तो लब चूंकि यह है अब हमरा मकसद अड़ोटिजमें नहीं है लेकिन हम ले सकते हैं ना ट्विटर का लोगों है नैकी का लोग लोगों पर ही चल щit टीक आता है तो हमें जहन में आता है कि ना इकिए तो इनको बनाने वालोंने काफी उसे मतलब वह कौस्ट पैसा मिला है मिल्यान्स मिल्यान्ज डॉलर में वह फिर विएक्टा है किसी और कही ना कही एक ग्रूप बने तो जो यह आने वाली जनेरेशन जे वो उनको टीच कर पाया अलग अलग तरीकों में कही पर फ्री कैम्प हो गया कही पर किसी के साथ आपने एमाल्गमेशन कर लिया तो आपको लगता है वो इमपौर्टन्ट अथिसे फोर्म यह तो है एक हेल्दी सोसाइटी एक वाइब्रेंट समाज की तो यह रूकर्मेंट्स हैं ऐसे forms हो, writers association हो, painters association हो, senior painters, artists वो encourage करें बच्चों को, कोई ऐसा बनाए, कोई इसलिए मैं कहा रहा हूँ जैसा अब जब culture लेकर वहाँ पर अगर वरक्शाप भी बनाते, तो लोग आतें वहाँ पर एक वरक्शाप होता है, facilities होती, तो वहाँ पर वो अपना काम करते, बैठते, तबद ख्याल करते, exchange of ideas होते, कोई भी काम अगर करना हो, उस पर तबद ख्याल करना बहुत जोरी है, उसी discussion से उस problem का सद बाब और solution निकलता है, एक तहरीक निकल पड़ती है, एक literary काम की या artistic काम की in sessions से, ये एक होता है ना, वो brainstorming sessions जैसे कहते हैं, इन session में ऐसे काम होते हैं, students, so teachers, so intellectuals, आपस में वो discuss करके, उसके solution भी निकलता है, तो ऐसे forms बनेंगे, ये इस से होगा, कौर्वर्मेंट का इसमें काफी रोल होता है, तो अभी बस आपकी कुछ paintings देखेंगे यहां पर, हमारे जो देखने वाले हैं, जी प्लीज, थोड़ा सा explain करेंगे, आपके हमने paintings में mostly देखा है कि शहरे खास है, शहरे खास की जो है जलकिया है, आपकी हरे पेंटिंग में इसकी कोई खास वज़ा है? यह तो मैं देखिए, मैं बच्वन में मेरे वालत साफ मुझे ले जाते थे शहरे खास, तो मैं उन दिनों बच्चा साथ था तो उसमें ज्यादा interest नहीं लेता, बाद में उनकी वफात के बाद, तो मैंने वही चीज़ें बनानी शुरू की, क्योंकि यह बड़ा ही यह romantic architecture है, मुझे बड़ा fascinate करता है, जैसे यह जैमा मजजद नावहटा का यह मनज़र है, इसमें फिर हम बाहर वाला अगर देखे, तो मतलब वो खोश हो जाता है, हमारा culture, heritage चीज़ें हैं, हर जो आपने खान का है मौला है, इदर पुराने मकान है, यह मनज़र है, तो यह इसको मैंने बनानी की कोशिश किये, oil painting में, तो हाँ, अभी मैं visit कर रहा था, चूंकि मैं इस शहर खास मैं visit अपना अभी गया, वहाँ पर मैंने चीज़ें देखी, तो इदर आली कदल में मैंने एक मनज़र देखा, तो डब, डब हमारा एक cultural का हिसा रहा है, यह बड़ा important चीज़ होती थी है, डब wooden, यहाँ पर बैठते हैं वेरंडा जैसा, balcony भी कह सकते हम डब कहते हैं कश्मीरी में, वहाँ पर कुछ लोग सर्दियों में दूप सेखते थे, और लेडीज बैठती थी, और knitting करते थी, तो बातें करते थी, तो बातें करते थी, यह एक एहम चीज़ होता था घर का, तो अभी किसी प्रो है, heritage buildings, इस पर मैं विजिट करके आया, अब मैं South Kashmir भी जाओंगा, वहाँ पर मतलब जो religious places भी हैं, चुंकि वो उन में architecture होता है, तो कोई भी हो, तो हम उस में देखके, उस पर हम काम करेंगे, और पुरानी जो विमारते हैं, और गलियां हैं, वो उनको